जब याद की बदली छाती है तो दुनिया नजर नहीं आती है। इसीलिए केमिस्ट्री का रिएक्शन जो है दिमाग में चल चुका है, इसलिए केमिस्ट्री पढ़ना है बाबू तो कोर्स को परचेज करिए, जल्दी से पढ़िए। ये पीएचडी करवा दूंगा। जिस तरह से मैथ की दुनिया में धूम मचा दिया ना, आप केमिस्ट्री में करना है, ठीक है। ये विजन एस्पेक्टस है, MAHI TECHNICAL CLASSES है, यहाँ दोनों जगह से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। एक एस्पेक्टस विजन जो है वो भी नया है और धूम मचा रखा है मार्केट में। आप वहां से डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कीजिए, नंबर होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अंकित सर है, उनसे बात कर लीजिए, या मेरे से बात कर लीजिएगा तो नंबर तो पूरा दुनिया में फैला हुआ है, दुनिया की बात नहीं करो, बिहार में आप मेरे से कॉन्टेक्ट करिए, आपको कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, मैथ भी मिल जाएगा, मैथ मेरा बेसिक मैथ, उसके बाद ENGINEERING मैथ, उसके बाद अप्लाइड मैथ, मैथ में कोई भी चीज चाहिए आपको मिल, मिल जाएगा, ठीक है, बहुत सस्ता में। और केमिस्ट्री में तो आ गया, फिर आप केमिस्ट्री में फेल नहीं होंगे, ये गारंटी देता हूं मैं।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं मिथिलेश माही। आज बात करेंगे केमिस्ट्री में और आप लोग का क्लास स्टार्ट हो चुका है। ये आपका न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग पाँचवा यूनिट है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, यहीं से स्टार्ट किया हूँ और बहुत अच्छा चैप्टर है। यहाँ से कम से कम 20 से 25 मार्क्स का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्या है। यूनिट बाबू लिख लेना 5, यूनिट कितना है 5, 5 यूनिट है आपका। और चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। आप देखो इलेक्ट्रो और केमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जब बोलोगे ना इसमें दो वर्ड आता है, इलेक्ट्रो और फिर केमिस्ट्री। मतलब इस चैप्टर में हम लोग क्या चीज़ पढ़ने वाले हैं, एक एग्जाम्पल से आपको हम समझाने का प्रयास करता हूँ और अच्छे से इसको समझिएगा। जैसे देखिए हमारे पास एक बीकर है और इस बीकर में मैं क्या करता हूँ, सोडियम क्लोराइड का, सोडियम क्लोराइड का एक जलीय विलयन ले लेता हूँ। ऐसे कहा जाए सोडियम क्लोराइड सॉलिड अवस्था में, जिस, जिसको नमक कहते हो, डेली यूज करते हैं आप, इसीलिए हमने इसका यूज किया है। सोडियम क्लोराइड जो है NaCl, जब ये सॉलिड होता है, ठोस होता है, क्या होता है, ठोस, सॉलिड होता है, तो इससे करंट फ्लो नहीं कर पाता है। नमक जो है जिस सोडियम क्लोराइड, इससे करंट प्रवाहित नहीं होता है। कब? जब ये ठोस अवस्था में रहता है। तो कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है कि नमक का ठोस अवस्था में यानी सॉलिड रूप में क्या करंट उससे पास करता है, तो बिल्कुल नहीं। इसका मतलब है कि सोडियम क्लोराइड का जो सॉलिड रूप है वो करंट का क्या होता है, कुचालक होता है, मतलब इससे इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करता है। लेकिन जब इस सोडियम क्लोराइड को जल में घोल दिया जाता है तो इसको कहते हैं सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन, मतलब ये एक इलेक्ट्रोलाइट बन गया। ये क्या बन गया, इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट मतलब क्या, जलीय घोल, विलयन ना।
इसमें पानी है, ये, ये जो है डॉट डॉट करके दिया है, मैं ये वाटर है मान लेते हैं थोड़ा देर के लिए, कुछ भी और दे सकते हो। ये वाटर है और इस पानी में क्या क्या सोडियम क्लोराइड की थोड़ी मात्रा घुला दिया, पूरी तरह से मिला दिए। तो होता क्या है बाबू, जब इसमें पानी में जब नमक को घोल दोगे तो सोडियम क्लोराइड सोडियम क्लोराइड के रूप में नहीं रहता है, ये आयन के रूप में टूट जाता है। यानी इसमें सोडियम अलग, Na plus अलग हो जाता है और Cl minus अलग हो जाता है। जब नमक को जलीय विलयन मतलब जल में घोला जाता है तो ये नमक नमक के रूप में नहीं रहता है, ये क्या होता है, ये आयन के रूप में टूट जाता है। सोडियम Na plus अलग हो जाएगा, Cl minus अलग हो जाता है। यानी कहने का मतलब मेरा ये है कि अब इससे जब करंट पास कराओगे ना तो आसानी से करंट पास करेगा। लेकिन यही जब सोडियम क्लोराइड का ठोस अवस्था था ये विद्युत का कुचालक था, इससे करंट पास नहीं कर पा रहा था। लेकिन जब इसी को पानी में घोल दिए तो यहाँ से पानी, इस जलीय विलयन से, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से करंट आसानी से पास कर रहा है। तो एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट मतलब ऐसा जलीय विलयन, चाहे वो कॉपर सल्फेट का हो, चाहे सोडियम क्लोराइड का जलीय हो, या किसी ठोस इलेक्ट्रोलाइट हो, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट उसको बोल सकते हैं, अगर उससे करंट आसानी से पास कर रहा है तो उसको कहते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ना। और एक ऐसा जलीय विलयन जिससे करंट आसानी से फ्लो नहीं कर पाता है तो उसको कहते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट। तो हम लोग आगे पढ़ेंगे, पूछता है एग्जाम में what is strong electrolyte and weak electrolyte, तो मैं आपको वहाँ पे समझाऊंगा। तो मैं यहाँ पे आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि जब सोडियम क्लोराइड ठोस अवस्था में था तो करंट पास नहीं करता था, लेकिन जब इसको हम पानी में घोल दिए तो करंट आसानी से पास कर रहा है। तो इसका मतलब है, एक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, एक रॉड है ये, इस दोनों से समझाऊंगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री बढ़िया समझ में आ जाएगा। एक ही इसी वीडियो में आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री खत्म कर लोगे, उसके बाद तो अगरम बगरम है ही है इसका, वो बताऊंगा। ये मान लेते हैं, आ, ये है एल्यूमिनियम ने आयरन का रॉड है ना, आयरन में बहुत अच्छा समझोगे, ये आयरन का रॉड है, ये सॉलिड रूप है ना, ठीक है। वायर है या कॉपर ले लो, कॉपर तार है, वायर है कॉपर का, ये कॉपर का वायर है, ठीक है। और ये देखो, इससे भी करंट अगर पास कराओगे तो आसानी से करंट पास करेगा। अब देखना, बस समझना यहाँ बढ़िया से, ये सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन है, इससे भी करंट पास कर रही है, और ये कॉपर का वायर है, ठीक है, मोटा इसलिए बना दो ताकि दिखेगा, पतला पतला तार तो दिखता ही नहीं है, इतना पतला वायर में दस पाँच कॉपर का दिखते हो डाल देता है, दिखेगा नहीं ना, तो इसलिए इतना मोटा बना दिया ताकि अच्छे से देख पाओ, ठीक है। तो ये देखो, ये कॉपर का वायर है, इससे भी करंट पास कर रहा है, दोनों से करंट पास कर रहा है। तो अंतर क्या है? अंतर यह है कि बाबू ये जो कॉपर, सॉरी सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन है, इसमें जो करंट पास कर रहा है ना, अच्छा एक चीज़ आपको पढ़े होंगे कि इलेक्ट्रॉन जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है, ये पढ़े ना, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है ना। मतलब कहता है क्या, अगर मैं आपको इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ तो उसके बदले में मुझे क्या दोगे, तो करंट देंगे। जब हम लोग नंगा वायर को छूते हैं, इस तरह से छूते हैं तो बहुत जोर का झटका लगता है, शरीर झंझना आ जाता है कि नहीं। तो ऐसा करना नहीं है। तो ऐसा क्यों होता है कि जब हम करंट को छूते हैं तो हमें जोर से झटका लगता है ना, हमारे बॉडी से इलेक्ट्रॉन जाता है, उधर से करंट बहुत जोर से आता है, इसलिए झटका लगता है। चलो आगे देखिए, तो इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण करंट फ्लो कर रहा है। तो यहाँ क्या फ्लो कर रहा है, ये जो जलीय विलयन है यहाँ भी तो कुछ होना चाहिए। तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बोल देंगे कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में भी इलेक्ट्रॉन का तांडव रहता है, तो बिल्कुल नहीं होता है। यहाँ पे अच्छे से समझ लो, दो नंबर का ऑब्जेक्टिव आपको एग्जाम में बन जाएगा। जब भी कोई सॉलिड हो और उससे करंट पास किया जा सकता है, ठीक है, जैसे कॉपर हो गया, आयरन हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, इस सबसे करंट पास करता है। जितना भी मैंने नाम लिया वो सब के सब क्या है, सॉलिड है, ठोस अवस्था में होता है, वायर उसका वायर के रूप में, और उससे करंट पास करता है। तो जितना भी दुनिया में सॉलिड पदार्थ है, अगर उससे करंट पास कराया जा सकता है तो उसमें जो करंट पास होता है ना वो इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण। किसके मोमेंट के कारण? इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। दुनिया में जितने भी सॉलिड पदार्थ है, ठीक है, मेटल है, अगर उससे करंट पास कर सकता है, पॉसिबल है पास कराना, ठीक है। अब सॉलिड तो ईटा भी है, पत्थर भी है, क्या उससे करंट पास करेगा? नहीं करेगा। तो मैंने बतलाया वैसा सॉलिड मेटल जिससे करंट पास कर सकता है, ये पॉसिबल है कि करंट पास करवा सकते हो, तो उसमें इलेक्ट्रॉन के तांडव के कारण, मतलब इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण, मतलब इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के कारण ही उसमें करंट फ्लो करता है। लेकिन जब भी जलीय विलयन की बात होगी, चाहे वो सोडियम क्लोराइड का हो या कॉपर का हो या फिर सिल्वर का हो, मतलब किसी भी चीज़ का जलीय विलयन जिससे करंट अगर पास कर रहा है तो उसमें आयन का कमाल होता है। उसमें किसका कमाल होता है? आयन का। आयन का। जिस होता क्या है कि सोडियम क्लोराइड तो सॉलिड अवस्था में था, लेकिन जब इसको जल में घोल दिया गया तो ये आयन के रूप में अलग-अलग हो गया, एन ए प्लस अलग हो गया, सी एल माइनस अलग हो गया। इसी को तो बाबू आयन कहते हैं, मतलब इसका आयनाइजेशन हो गया। सोडियम क्लोराइड का क्या हो गया? आयनाइजेशन। पानी, एक गिलास पानी लो और उसमें एक एक चम्मच ने दो चार चम्मच नमक डाल दो तो थोड़ा देर तक आपको तो नमक दिखेगा। चम्मच से क्या करो, उसको दो चार बार इस तरह से मिला दो, हिला दो तो नमक गायब। क्यों? क्योंकि नमक अब नहीं दिखेगा। ऐसा क्यों हुआ? नमक कहीं उड़ गया क्या? कहीं घूमने के लिए चला गया कि पानी में छुप गया? ऐसा नहीं होता। होता क्या है कि वो जल में उसका आयनाइजेशन हो गया, मतलब वो सोडियम क्लोराइड था वो अलग अलग आयन में टूट गया, पूरी तरह से घुल मिल गया। तो कोई भी जैसे सोडियम क्लोराइड था नमक, पानी में 100% घुल मिल जाने की जो घटना है उसको आयनाइजेशन कहते हैं और इसको कहते हैं स्ट्रोंग इलेक्ट्रोलाइट। तो हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में क्या समझाना चाह रहे हैं कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम लोग दो चीज़ पढ़ेंगे कि एक सॉलिड जिसमें इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण परिवर्तन होता है, करंट फ्लो करता है, कोई चेंजिंग होता है। दूसरा पढ़ेंगे इलेक्ट्रोलाइट, यानी किसी भी चीज़ का जलीय विलयन जिसमें आयन के मोमेंट के कारण परिवर्तन होगा, करंट फ्लो करेगा, लंफन जो भी होने का होगा वो आयन के कारण होगा। किसमें? जलीय विलयन में, मतलब इलेक्ट्रोलाइट में। इसको एक्वा सॉल्यूशन भी कह सकते हो, लेकिन सॉलिड वाला में इलेक्ट्रॉन के कारण। तो आप कुल मिला के समझ गए होंगे कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं? इलेक्ट्रोलाइट पढ़ेंगे ना, जलीय विलयन जिससे करंट पास करेगा, तो किसका तांडव होगा? आयन का। दूसरा पढ़ेंगे सॉलिड, उससे भी करंट पास करेगा, लेकिन किसका, किसके कारण? इलेक्ट्रॉन के कारण। आप कहोगे कि कॉपर है, कॉपर से करंट पास कर रहा है तो किसके कारण? इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण। और सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन है तो आयन के कारण। तो मैंने एक छोटा सा एग्जांपल से आपको समझाने का प्रयास किया। I hope कि आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब हम लोग एक एक पॉइंट करके इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जो इम्पोर्टेंट है उस पर विचार करेंगे, उसको पढ़ने का ना। चलिए इसको नोट करने का मन है तो करिए, क्या करिएगा, समझ ही गए होंगे। तो आपको समझ में आ चुका था कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में मुझे पढ़ना क्या है ना। और उसमें हमने एक एग्जाम्पल आपको बतलाया कि एक बीकर है, उसमें इलेक्ट्रोलाइट है सोडियम क्लोराइड का, और दूसरा हमने एक सॉलिड का एग्जाम्पल लिया कॉपर का। दोनों से करंट फ्लो करता है। तो इलेक्ट्रोलाइट में जो करंट फ्लो करता है वो आयन के मोमेंट के कारण, और जबकि सॉलिड जो कॉपर था उसमें करंट फ्लो करता है इलेक्ट्रॉन के मोमेंट के कारण ना। तो दोनों में करंट ही फ्लो कर रहा है, पास कर रहा है, लेकिन उसमें तरीका अलग है। तरीका क्या अलग है? एक जो करंट पास कर रहा है उसका जिम्मेदार इलेक्ट्रॉन है, और दूसरे से जो करंट फ्लो करता है उसका जिम्मेदार आयन है ना। तो सबका अपना अपना जिम्मेदारी है, आपका भी एक जिम्मेदारी है पढ़ने का, अच्छा से पढ़ो पास कर जाओगे।
हमने यहाँ पे कंडक्टर को डिफाइन किया है, ठीक है। एग्जाम में भी आता है व्हाट इज कंडक्टर, ठीक है, एंड इंसुलेटर, दोनों को डिफाइन करने के लिए। कंडक्टर को क्या बोलते हैं? चालकता ना, और इंसुलेटर को अचालकता बोलते हैं। मतलब एक ऐसा सब्सटेंस जिससे करंट पास करता है उसको हम कंडक्टर कहेंगे। एक ऐसा सब्सटेंस जिससे करंट पास कर सकता है, आसानी से पास कर सकता है। जब हम करंट उससे पास कराते हैं तो उसमें किसी भी प्रकार का प्रतिरोध, रेसिस्टेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं? कंडक्टर कहते हैं। और इंसुलेटर क्या हुआ? जिससे करंट पास ही नहीं कर सकता है उसको इंसुलेटर कहते हैं। तो बाबू यहाँ पे हम कंडक्टर को डिफाइन करने का प्रयास किया, आप समझने का प्रयास करो। लिखा गया है कि the substance which allow the passage of electricity through them are called conductor. एक ऐसा सब्सटेंस जिससे करंट आसानी से पास कर सकता है उसे कंडक्टर कहते हैं, ठीक है। और there are two types, metallic conductor और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन। सही बात है, करंट जो है दो माध्यमों से अच्छे से पास कर सकता है। एक तो सॉलिड होना चाहिए, जैसे कॉपर हो गया, आयरन हो गया, उसके बाद आपको सिल्वर हो गया, ये सब जो और भी चीज़ है इससे करंट आसानी से पास कर सकता है। और इससे जो करंट पास करेगा उसका जिम्मेदार इलेक्ट्रॉन होता है। उसका जिम्मेदार कौन होता है? इलेक्ट्रॉन होता है। दिस दूसरा हो मोल्टेन स्टेट वाले सब्सटेंस, या फिर उसको कहे एक्वा सॉल्यूशन, मतलब द्रवित पदार्थ जिसमें पानी का अंश हो, ठीक है, उसको, उसको कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट। और इससे जब करंट पास करेगा उसका जिम्मेदार आयन होता है ना, जैसे सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन, कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन ना, सिल्वर नाइट्रेट का <clears throat> जलीय विलयन, इससे जो करंट पास करता है उसका जिम्मेदार आयन होता है। ये चीज मैंने आपको बताया भी था इससे पहले। तो हमने यहाँ पे कंडक्टर को डिफाइन किया है कि कंडक्टर एक प्रकार का ऐसा सब्सटेंस है जो अपने में से होकर इलेक्ट्रिसिटी पास करने देता है, वो कंडक्टर कहलाता है। और ये दो टाइप का होता है, एक मेटालिक कंडक्टर जो मेटल होता है उससे भी करंट पास करता है, जिसका एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिख दिया है, कॉपर है, आयरन है, सिल्वर है, गोल्ड है, ईटीसी, बहुत सारी चीजें। दूसरा इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन। इलेक्ट्रोलाइट कंडक्शन का मतलब क्या, एक ऐसा सब्सटेंस जो किस रूप में हो, किस अवस्था में हो, या तो मोल्टेन स्टेट में होगा, मोल्टेन स्टेट में होगा, या तो फिर एक्वा सॉल्यूशन होगा, एक्वा सॉल्यूशन होगा ना। तो मेटालिक कंडक्शन में जो करंट पास करेगा उसका जिम्मेदार इलेक्ट्रॉन होता है, और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन से जो करंट पास करता है वो उसका जिम्मेदार आयन होता है, ठीक है। तो इसको अच्छे से आप समझ गए होंगे कि कंडक्टर क्या है, समझ में आया। कंडक्टर एक प्रकार का ऐसा सब्सटेंस है जो अपने में से होकर करंट पास करने देता है, उसको कहते हैं कंडक्टर, <clears throat> ठीक है। और ये दो प्रकार का होता है, मतलब दो अवस्था में। अगर कोई पदार्थ दो अवस्था में है तो उससे करंट पास कर सकता है। पहला वो मेटल के रूप में हो, दूसरा वो एक्वा सॉल्यूशन के रूप में हो, ठीक है। जितना भी द्रवित पदार्थ होगा जो पानी के रूप में होगा वो सबको हम कहेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन, ठीक है। और बहुत सारे ऐसा एक्वा सॉल्यूशन है जिससे करंट पास नहीं करेगा, वो भी मैं बताऊंगा, तो आप इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद मैं आपको पढ़ाने वाला हूं इलेक्ट्रोलाइट। क्या पढ़ाएंगे? इलेक्ट्रोलाइट। हाँ, एक चीज ये जो है वो जो वीडियो मैं बनाऊं इसको एडिट किया हूं, अगला जो वीडियो मतलब इसके बाद जो आपको दिखने को मिलेगा, जो लेक्चर आपको इसी वीडियो में मिलेगा, नीचे में हमने कंडक्टर को डिफाइन किया है, वो गलती से लिखा गया, उसको नोट नहीं कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट होगा, इलेक्ट्रोलाइट को अच्छे से समझाया है, जस्ट उसके नीचे में कंडक्टर होगा, ठीक है। उस कंडक्टर का जो डिफिनीशन दिया है उसको नोट नहीं करने, करना है, क्योंकि वो वीडियो तो काट नहीं सकते हैं, भले हम वीडियो को छोटा बड़ा कर सकते हैं लेकिन ऊपर नीचे तो नहीं काट सकते हैं, तो इसीलिए नीचे वाला जो होगा कंडक्टर का डिफाइन उसको नहीं नोट करना है, ठीक है। और इलेक्ट्रोलाइट होगा उसको आप नोट कर लीजिएगा, अच्छा से समझा दिया हूँ, क्योंकि इसीलिए कि वो वीडियो गड़बड़ हो गया था, ठीक है, तो इसलिए उसको हटाए हैं, अब इसको वहाँ पे ऐड कर देंगे। अच्छा से पढ़िए, मैं लग गया हूँ, ठीक है। आ, ऐसे तो मैं मैथ की दुनिया में हूँ और मैथ पढ़ाता हूँ, चाहे बेसिक मैथ हो, engineering मैथ हो, अप्लाइड मैथ हो, पीएचडी करवा दूंगा, ठीक है। आप वो भी मेरे से ले सकते हैं, कोर्स पूरा बना हुआ है और पढ़ा भी रहा हूँ। लेकिन केमिस्ट्री की दुनिया में पहले से था, लेकिन इस बार पूरी तरह से समर्पित हो गया हूँ। तो स्टूडेंट्स आप देखिए, ये डिफिनीशन मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ, इसको तो मैंने अच्छे से आपको समझा ही दिया था। इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट का मतलब होता है जलीय विलयन ना, तो इसका डिफिनीशन देखिए, और यही एग्जाम में जाके लिख देना, दो डिफिनीशन देगा इलेक्ट्रोलाइट और कंडक्टर का, चार नंबर मिल जाएगा। कहता है कि the the conduction through the electrolyte is due to the movement of ion. मतलब पहले ही बताया था कि जब भी सोडियम क्लोराइड हो या फिर किसी भी चीज़ का जलीय विलयन हो जिससे इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकता है, तो उसमें जो भी परिवर्तन होता है वो किसके कारण होता है? आयन के मोमेंट के कारण होता है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे लिखा है कि the conduction through the electrolyte is due to the movement of ion. मतलब इसमें जो परिवर्तन होगा किसके मोमेंट के कारण? आयन के मोमेंट के कारण। It is generally referred to as electrolytic conduction. देखो उससे भी इजी डिफिनीशन बाबू यहाँ पे मैंने लिख दिया, देख ये वाला जो घेर दिया इस छोटी सी दुनिया में, इसको याद कर लो। कहता है the substance which allow the passage of electricity through their molten state. अब मोल्टेन स्टेट का मतलब क्या होता है? मोल्टेन मतलब कि जलीय विलयन ना, जो लिक्विड अवस्था में हो, जो लिक्विड फॉर्म में हो, उसी को कहते हैं मोल्टेन स्टेट।
स्टेशन से सीधा हो जाएगा।
तो the substance which allow the passage of electricity through their molten state और through their aqua solution and also undergo chemical decomposition at the same time.
गया रूट station से सीधे ऑटो मिल जाएगा आपको सोनपुर के लिए।
ना। कहता है कि एक ऐसा सब्सटेंस जो अपने में से होकर इलेक्ट्रिसिटी आसानी से पास होने देता है, एक ऐसा सब्सटेंस जो अपने में से होकर इलेक्ट्रिसिटी यानी करंट आसानी से पास होने देता है, चाहे वो सब्सटेंस मोल्टेन स्टेट में हो, चाहे वो एक्वा सॉल्यूशन के अवस्था में हो, उससे करंट आसानी से पास कर सकता है बिना किसी केमिकल डिकम्पोजिशन।
पत्ता देखा है? ट्रेन देखो ट्रेन होगा पत्ता एक लौटने का भी होगा पत्ता में।
<clears throat> तो उसको क्या कहते हैं हम लोग? इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। ये दोनों ने लिख देना, ठीक है, ये दोनों में से कोई एक लिखना। <laughs> बगल में विद्यार्थी बैठा हुआ है ना, वही हंस रहा है, समझ रहा है बाबू? आप
आयरन क्या होता है सर?
चुपचाप पहले जो पढ़ा रहा हूँ पढ़ो, बाद में बताऊंगा। आप देखो यहाँ पे कंडक्टर, बेहुदा कुछ कुछ पूछते रहता है। कंडक्टर मतलब चालकता ना, इलेक्ट्रोलाइट
अच्छा बताओ।
पानी जैसा।
नहीं, पानी जैसा नहीं, उसे थोड़ा ज्यादा गाढ़ा होना चाहिए।
अच्छा जो गाढ़ा निकलता है,
गाढ़ा का मतलब ये जैसे गोंद देखे हैं, गम है।
गोंदे निकलता है, सही बोले, उजला उजला।